उनके लिए क्योंकि बहुत सारे मेरे पास क्वेरीज आई थी कि आप राइट एज बता दो भैया कंसेप्शंस की या राइट एज बता दो कंसीव करने की। मेरे हिसाब से कोई राइट एज नहीं होती, ठीक है। कंसीव का कोई राइट टाइम नहीं है, कोई राइट एज नहीं है। उनकी मेरे ख्याल से क्वेरी जो थी वो इस तरीके से होगी कि कोई एक सर्टेन एज होती है जिसमें हमारे स्पर्म काउंट सही होते हैं या नहीं, या इस एज में हमारे स्पर्म काउंट नॉर्मल रहते हैं, उसके बाद धीरे धीरे वो कट डाउन करते हैं। उस पर तो एक चीज़ बनती है, क्योंकि मेरे हिसाब से कंसेप्शन के लिए या जैसे मैं बात करूँ कंसीव के लिए कोई भी एज अच्छी एज है, क्योंकि जिनके नहीं होते वो चालीस में भी हों तो वो भी बढ़िया, और जिनके हैं उनके भी होते हैं अगर थर्टी थर्टी फाइव में वो भी बढ़िया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखो राइट एज का मतलब, कहने का मतलब ये है कि आपके पास कौन सा एक सर्टेन एज है जो आपको बेस्ट अपने बच्चों के साथ खेलने कूदने और आराम से रहने का सुकून देता है या आपको एक प्लेजर देता है। तो प्लेजर का मतलब है कि आप कितना खुश रह सकते हैं अपने बच्चों के साथ, उसका टाइम वगैरह सब ले सकते हैं। तो सबसे पहले उसी के बारे में बात करूंगा। देखो हमारी एज जो होती है वो अप्रॉक्सीमेटली जो हमारा लाइफ स्पैन है, इंडिया और इंडिया से बाहर थोड़ा सा चले जाओगे तो वहाँ पर थोड़ा बढ़ जाता है, बट इंडिया में जो है वो जहाँ तक है वो साठ और सत्तर ही है। सिक्सटी एज और सेवेंटी एज तक ही हम ज़िंदा रहते हैं, उसके बाद हम ऑफ हो जाते हैं, या जिसे हम बोलें तो हम किसी ना किसी प्रॉब्लम में आ जाएंगे, क्योंकि प्रॉब्लम आने के लिए तो फोर्टी से स्टार्ट हो जाते हैं। क्योंकि इंडिया में जैसे अब दिल्ली की बात करें या मुंबई की या जितनी भी ये बड़ी सिटीज़ हैं उनमें बात करें तो उसमें बड़ी सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं। जैसे कि आप चालीस की एज में जाओगे तो आप डायबिटीज़ के बीमारी हो गई, या उसके बाद जाओगे तो आपको ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो गई। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हमारी डे टू डे की रूटीन में हो जाती हैं। अब बात करें जो हमारा एक कंसीव का एक राइट टाइम होना चाहिए, वो मेरे ख्याल से होना चाहिए ट्वेंटी फोर से लेकर थर्टी के बीच बीच में, क्योंकि इस टाइम पीरियड में हमारे स्पर्म काउंट बहुत सही होते हैं, क्वांटिटी सही होती है, वॉल्यूम जिसे मैं बोलूँ वॉल्यूम सही होता है, क्वालिटी अच्छी होती है, स्पर्म काउंट अच्छे होते हैं, मॉर्फोलॉजी अच्छी होती है, मोटिलिटी अच्छी होती है। ये राइट टाइम होता है कंसेप्शंस का या जिसे मैं बोलूँ कंसीव का। अदरवाइज़ क्या होता है कि अगर हम दूसरी तरफ साइड देखें, मतलब अगर हम दूसरा पहलू देखें, जैसे ही हम थर्टी क्रॉस करते हैं तो आप थर्टी, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे कपल्स ऐसे भी आते हैं जिन्होंने थर्टी क्रॉस करने के बाद प्लानिंग स्टार्ट करी कि वो अब प्लान कर रहे हैं एज अ चाइल्ड, बट अब वो हो नहीं रहा, कॉज ऑफ ओलिगोस्पर्मिया हो गया या मोटिलिटी लो हो गई या बहुत सारी अलग अलग फैक्टर्स हो गए। थर्टी के बाद अगर आपकी मैरिज हुई है तो तो ऑफ कोर्स आप प्लान करेंगे, बट थर्टी से पहले अगर आपकी मैरिज हो चुकी है, आई मीन टू से अगर आप ट्वेंटीज़ की एज में मैरिज की है तो आप प्रेफरेंस दीजिए कि अपने साल दो साल अपना इंजॉय कीजिए, देन उसके बाद अपना कंसीव को ज़रूर प्लान कीजिए। थर्टी तक एक राइट एज होती है। वो इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि जैसे मैंने आपको स्पैन के बारे में बताया कि हम जैसे सिक्सटी या सेवेंटी के स्पैन में चले जाएँ तो हमारे पास शॉर्ट एज हो जाती है, फोर्टी की एज में जाकर हम शॉर्ट हो जाते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि अगर आपने थर्टी में कंसीव किया या थर्टी वन में कंसीव किया तो आपके पास अपने चाइल्ड के लिए सिर्फ और सिर्फ तीस साल बचते हैं। और जैसे जैसे आपका बच्चा स्टैंड होने जाएगा, आई मीन टू से, क्योंकि आजकल की जनरेशन जो है वो आज की डेट में देखा जाए तो 24 25 के अप्रॉक्सीमेटली स्टैंड हो जाती है, बट आने वाले टाइम में वो मेरे ख्याल से स्पैन जो है वो 30 साल का हो सकता है। वो किस लिए हो सकता है? क्योंकि जैसे ही हमारे पेरेंट्स थे वो स्टैंड हुए अपने ट्वेंटीज़ की या 21 22 की एज में, उससे पाँच साल बाद हम स्टैंड हुए, जिस हिसाब से अगर हम देखा जाए तो हम 24 25 के जाकर एक स्टैंड होते हैं, आई मीन से इनकम जनरेट करना स्टार्ट करते हैं या एज ए हम जॉब करना प्रेफरेंस देते हैं या कोई बिजनेस में इन्वॉल्वमेंट होती है, तो हम 24 से 25 की जाकर एज में एंटर करते हैं जहाँ पर हमारी इनकम जनरेट होती है। वैसे ही जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी वो अप्रॉक्सीमेटली आएगी 30 की एज के आसपास की, जो मेरे ख्याल से वो एज जो है वो मैटर करती है। अगर आप स्टैंड करने के टाइप में, मतलब I mean to say as a parent अगर आपको थोड़े बहुत स्टैंड करना है बच्चों को, तो वो मेरे ख्याल से आपको स्टैंड करने की एज तक ही थर्टी की एज में हो जाए, तो वो एक ऐसी सर्टेन एज होती है कि जहाँ पर हम खुद सफ़र कर रहे हैं बीमारी से और बच्चों को पुश कर रहे हैं कि तू कर या आप करो या कुछ इस तरीके से, तो वहाँ पर आपका जो टाइम पीरियड है वो थोड़ा लो हो जाएगा या जो आपका बच्चों के साथ स्टैंड करने का टाइम है वो कम हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से जो राइट टाइम होना चाहिए वो राइट टाइम होना चाहिए 24 से 30 के बीच में, जहाँ पर हमारी ए टू जेड सारी चीज़ें ओके होती है, नॉर्मल होती हैं। तो इस बीच में अगर आप कंसीव कर लेते हैं तो ज़्यादा बेटर रहता है एज़ कंपेयर टू अपने लाइफ स्पैन को लेकर, एज़ कंपेयर टू आपकी स्पर्म की क्वालिटी को लेकर, और एज देखा जाए तो और अलग पार्ट देखा जाए कि आपकी एजिंग फैक्टर को देखकर, तो बहुत एस्पेक्ट्स कहते हैं कि आप 24 और 30 की एज में राइट टाइम है कंसीव का। अब ये तो हो गया कंसीव का। पेशेंट को और अलग तरीके से लगता है कि ये राइट टाइमिंग को कैसे कैलकुलेट करें। अगर आजकल की बात करें, एक डॉक्टर को अपनी प्रैक्टिस या किसी भी क्लिनिक को स्टार्ट करने या फिर उसको कहीं जॉब लगने तक का जो टाइम पीरियड होता है वो अप्रॉक्सीमेटली चला जाता है थर्टी के आसपास, क्योंकि एक डॉक्टर थर्टी वन थर्टी टू में तो जाकर सेटल होता है, क्योंकि उस टाइम उसकी जॉब चल रही होती है, देन वो स्टार्ट करेगा या वो जॉब करेगा या गवर्नमेंट जॉब करेगा, कुछ भी करेगा, तो वो उसको पहुंचते पहुंचाते थर्टी थर्टी वन हो जाता है। अब थर्टी थर्टी वन के बाद ही तो प्लान करेगा, तो इसलिए कोई राइट टाइम नहीं है कंसीव का। ये एक स्टैंडर्ड टाइम पीरियड है, क्योंकि इस टाइम पीरियड में आपकी हर चीज़ नॉर्मल होती है। एज इन देखा जाए ना आप इस टाइम पे ईडी फेस करोगे, इरेक्टाइल डिसफंक्शन कुछ नहीं करोगे, पीएमई फेस नहीं करोगे, कोई ऐसे सेक्सुअल डिसऑर्डर्स को आपको कुछ नहीं करना होता। उस टाइम आप खुद ही इतने एक्टिव होते हो सेक्सुअली कि आपको कुछ लगता ही नहीं है खराबी। तो ये राइट टाइम इसलिए भी अच्छा है ना आप ईडी फेस करते हो, ज़्यादातर पेशेंट्स में हम देखा जाए तो इस टाइम पीरियड में ना इरेक्टाइल डिसफंक्शन फेस करते हैं, ना प्री मैच्योर इजैकुलेशन फेस करते हैं, ना कुछ ऐसा कुछ फेस करना पड़ता है, या उनकी कोई बॉडी भी सफ़र नहीं कर रही होती मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स की, कि ना उनको कोई ऐसे डायबिटिक या बीपी के सिम्टम्स होते हैं। तो ये राइट टाइम होता है जिसमें आप सारी चीज़ें नॉर्मली ये टाइम पीरियड में कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आपको ये समझ में आएगा कि कंसेप्शन के कौन से राइट टाइमिंग है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर बेल आइकन दबा दीजिएगा और शेयर करना किसी और कपल को, मे बी शायद कुछ इससे <clears throat> इंफॉर्मेशन मिल जाए और मे बी शायद वो प्लान कर ले। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय।